हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं जिसमें हम अल्कली मेटल्स के कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स के बारे में पढ़ेंगे। ये इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स हैं washing soda, caustic soda, baking soda और कॉमन सॉल्ट। इस टॉपिक के एंड में हम सोडियम और पोटेशियम के कुछ बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस के बारे में भी पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम वॉशिंग सोडा से। वॉशिंग सोडा का केमिकल नेम होता है सोडियम कार्बोनेट। इसको हम सॉल्वे प्रोसेस से प्रिपेयर करते हैं, जिसका सेटअप कुछ इस तरह से होता है। यदि हम इस प्रोसेस में होने वाले रिएक्शंस की बात करें तो सबसे पहले अमोनिया वाटर और CO2 के साथ रिएक्ट करके अमोनियम कार्बोनेट बनाता है। और अगर हम वाटर और CO2 को एक्सेस में सप्लाई करें तो ये हमें अमोनियम कार्बोनेट इनसे रिएक्ट करके बाइकार्बोनेट में कन्वर्ट हो जाता है। फिर हम अमोनियम कार्बोनेट की रिएक्शन ब्राइन सॉल्यूशन या फिर कहें NaCl सॉल्यूशन के साथ कराते हैं, जिसके बाद हमें अमोनियम क्लोराइड और सोडियम बाइकार्बोनेट मिलता है, जिसे हम इस इक्वेशन में देख सकते हैं। फिर हम यहाँ पर बने हुए सोडियम बाइकार्बोनेट को हीट करके सोडियम कार्बोनेट ऑब्टेन कर लेते हैं, जो कि कुछ इस इक्वेशन के थ्रू होता है। रिएक्शन में यूज़ हुए अमोनिया को रिकवर करने के लिए हम बनने वाले अमोनियम क्लोराइड सॉल्यूशन को कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ ट्रीट करते हैं, जिसके बाद यह हमें अमोनिया, कैल्शियम क्लोराइड सॉल्ट और वाटर एज अ प्रोडक्ट दे देता है। यदि हम सोडियम कार्बोनेट के प्रॉपर्टीज़ की बात करें तो यह एक वाइट क्रिस्टलाइन सॉलिड के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, जो कि एक डेकाहाइड्रेट फॉर्म में होता है। या फिर हम यह कहें कि एक सोडियम कार्बोनेट मॉलिक्यूल को 10 वाटर मॉलिक्यूल हाइड्रेट करते हैं। सोडियम कार्बोनेट वाटर में बहुत ही ज़्यादा सॉल्युबल होता है और इसको हम वॉशिंग के लिए यूज़ करते हैं, इसीलिए हम सोडियम कार्बोनेट को वॉशिंग सोडा भी कहते हैं। अगर हम सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट को 375 केल्विन पर हीट करते हैं तो यह 9 वाटर मॉलिक्यूल लूज करके हमें सोडियम कार्बोनेट मोनोहाइड्रेट देता है। और अगर हम टेम्परेचर 375 केल्विन से ज़्यादा कर देते हैं तो मोनोहाइड्रेट अपना वाटर मॉलिक्यूल लूज करके हमें एनहाइड्रस सोडियम कार्बोनेट दे देता है। इसको हम सोडा ऐश भी कहते हैं। जब हम सोडियम कार्बोनेट को वाटर में डालते हैं तो सोडियम कार्बोनेट का कार्बोनेट पार्ट वाटर के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोक्सिल आयन प्रोड्यूस करता है या फिर कहें अल्कलाइन सॉल्यूशन बनाता है। चलिए देखते हैं कि हम सोडियम कार्बोनेट का कहाँ कहाँ पर यूज़ करते हैं। तो सोडियम कार्बोनेट का सबसे इम्पोर्टेंट यूज़ होता है कपड़ों की धुलाई के लिए और हार्ड वाटर को सॉफ्ट करने के लिए। और इंडस्ट्रीज़ में सोडियम कार्बोनेट को ग्लास, सोप, बोरैक्स और कास्टिक सोडा और सोप बनाने में यूज़ करते हैं। सोडियम कार्बोनेट को लेबोरेटरी में कंपाउंड्स की क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव दोनों तरह की एनालिसिस के लिए यूज़ करते हैं। इसके अलावा सोडियम कार्बोनेट का यूज़ पेपर इंडस्ट्री में, पेंट इंडस्ट्री में और टेक्सटाइल इंडस्ट्री में काफ़ी लार्ज अमाउंट में किया जाता है।